हेलो दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल दे नेक्स लेवल एडुकेशन में मैं आननल मिश्र आपके सामने लेकर आया हूं आधुनिक इतिहास आधुनिक भारत का इतिहास यह हमारा भाग चार है इससे पहले भी हमारा तीन भाग निकल चुका है तो आपको यह हमारा आधुनिक भारत का इतिहास अच्छा लगे तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें हो जादा जादा लोगों तक सेयर करें चलिए आज के पहले हम प्रस्ण के तरफ चलते हैं तो हमारा आज का पहला प्रस्ण है तो यह थे राजेंद्र परसाद कौन सामिल थे तो यह थे राजेंद्र परसाद कौन सामिल थे राजेंद्र परसाद चलिए इसके बारे मैं आपको कुछ नोट्स लिखा देता हूँ तो आप नोट कर सकते हों महात्मा गांधी जी 10 अप्रेल 1917 को चंपारन पहुंचे उन्होंने साथ उनके साथ ब्रिज किसोर परसाद, राजेंद्र परसाद, अनुग्रह नारायन, सिन्हा और जेबी किपलानी भी थे हैं बारे मैं आपको कुछ आंकाई देता हूँ 1928 में पहली बार भारत के लिए समिधान का मसोदा मोती लाल नहरू द्वारा तैयार किया गया 1919 में कॉंग्रिस के लाहोर अधिवेशन में पूर्ण सोराज प्रस्ताव पायत किये गए कहां पूर्ण सोराज पायत किये गए लाहोर में इस अधिवेशन में जवालाल नहरू को कॉंग्रेस का अधिवेशन के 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 अधिव अम्बिका चरण मजुम्दार इसका रहा है मैं आपको कुछ जानकाई देता हूं कॉंग्रेस के 1916 में लखनो अधिवेशन के अधिक्षता अम्बिका चरण मजुम्दार ने की थी इस अधिवेशन में कॉंग्रेस को घरो गर्मी दल और नर्म को एक मंच पर रखा गया इसके साथ कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एतिहासिक लखनो समझोता भी हुआ था कौन से समझोता हुए था मुस्लिम लीग के बीच एतिहासिक लखनो समझोता भी हुआ था चले हम अपने अगले प्रश्न के तरब चलते हैं हमारा अगला प्रश्न 1940 के वैक्तिगत सत्यागरह के लिए गांधी जी ने किसे चुना था विनोवा भावे को चले इसके लिए मैं आपको कुछ जनकाई देता हूँ अगस्त प्रस्ताव के दोरान गांधी जी ने सबने अवग्या सुरू करने का सुझाओ दिया इसके लिए गांधी जी ने आचारे विनोवा भावे को पहला सत्यागरही चुना और जवाहल लाल नहरू को दूसरा सत्यागरही चुना चले हैं अपने अगले प्रस्ण पे चलते हैं हमारा आज का अगला प्रस्ण है प्रतेक्ष कारवाही दिवस 16 अगस्ट 1946 को किसके द्वारा मनाया गया तो किसके द्वारा मनाया गया था यह मुस्लिम लीग के द्वारा किसके द्वारा मुस्लिम लीग के द्वारा चले इसके बारे मैं आपको कुछ अनकाई दे देता हूँ मुस्लिम लीग ने 16 अगस्ट 1946 को प्रतेक्ष कारवाही दिवस के रूप में मनाया था क्या था उनका करना कि हिंदू और मुस्लिय आपस में मिल के नहीं रह सकते हैं चले हम अपने अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं तुम्हारा आज का अगला प्रश्ण है 1893 में गनपती तहवार किसने शुरू किया लोक माने तिलक चले इसके वार मैं आपको कुछ जानकाई दे देता हूँ बाल गंगाधर तिलक ने वर्स 1893 में गनपती उत्सों की शुरुवात की धीरे धीरे महराष्ट का यह तेवार पुरे देश में मनाया जाने लगा चले हम अपने अगले प्रश्ण पर चलते हैं वर्णर कूलर प्रेस एक्ट किसके दौरा सुरू किया गया था तो यह एक्ट किसके दौरा सुरू किया गया था चले इसके अब मैं आपको कुछ जानकाई देता हूँ भारत में देशी प्रेस का प्रतिबंद लगाने के लिए लॉर्ड लिटन ने 1878 में कब 1878 में वारना कुलर प्रेस अधिनियम लागू किया था कब लागू किया था 1878 में इस अधिवेशन के द्वारा राष्ट्र वादी अखवार सोम प्रकास का पर सबसे पहला प्रतिबंद लगाया था सबसे पहले प्रतिबंद लगाया था सोम प्रकास पर चले हम अपने अगले प्रकास की तरफ चलते हैं हमारा अगला प्रकास ने 1907 में कॉंग्रेस के सूरत अधिवेशन के अधियक्षता किसने की थी तो किसने की थी ये रास बिहारी बोष ने किसने रास बिहारी बोष ने चले इसके बार मैं आपको कुछ अनकाई दे देता हूं इस में क्या रास बिहारी बोष ने कॉंग्रेस के सूरत अधिवेशन की अधिवेशन के थी इस अधिवेशन में कॉंग्रेस का विभाजन गरम दल और नरम दल में हुआ था इसमें क्या khut मतलब जले हम एगले प्रेशन के तरफ चलते हैं मदरासलेबर Union की स्थापना किसने की थी BP वाडिया ने इसका एर्म चले मैं आपको कुछ जानकाई देता हूँ मदरासलेबर Union भारत का पहला पंजीक्रित था क्या था पहला पंजीक्रित था इसकी स्थापना BP वाडिया ने की थी बी कल्यान सुन्दरम के साथ मिलका किये थे बी कल्यान सुन्दरम के साथ मिलका किये थे बी कल्यान सुन्दरम के साथ मिलका किये चले हम अपने एगले परस्ट की तरफ चलते है भारत का पहला पंजी करे ट्रेंड यूनियन कौन सा था तो भारत का पहला ट्रेंड यूनियन ये मदरास लेवर यूनियन था क्या था मदरास लेवर यूनियन चले हम अपने एगले परशन के तरफ चलते हैं इसका मैं आपको कुछ जानकाई दे तो मदरास लेवर यूनियन भारत का पहला पंजीकरित मजदूर संग का इसकी स्थापना 1918 में बीपी वाडिया ने बी कल्यान सुंदरम के साथ मिलके की थी चले हम अपने एगले परशन के तरफ चलते हैं जलिया वाला बाग हत्या कांड के विरोध में किसने वाई सराई की कारेकाली परिसद में परिसद से इस्तिफा दिया था किसने इस्तिफा दिया था संकर नरायन ने किसने सकरन नरायन ने चले इसके आए मैं आपको कुछ बताता हूं जलिया वाला बाग के विरुद के फल सरूप सकरन नायर ने वाई सराई की कारवाही परिसद से इस्तिफा दिया था किसने दिया था सकरन नायर ने शकरन नायर ने दिया था चलिएए मैं अबने एगले प्रश्ण पर चलते हैं जलिया वाला बाग अ गथिया कांट किस दिन घटी थी 13-अपरेल उननिस सो उन advertise co घटी थी इसके आपको कुछ जान काई देता हूं जलियावाला बाग हत्या कांड 13 अप्रेल 1919 को अम्रिस सल में जलियावाला बाग की घाटी थी इस दिन लोग रोबोट एक्ट के विरोध के लिए जलियावाला बाग में एकत्र हुए थे क्या हुए थे किस एक्ट के लिए रोबरेट एक्ट के लिए चलिए हैं अगले प्रेस्ट पर चलते हैं गदर जनरल सबसे पहले किस भासा में प्रकासित हुआ गदर जनरल सबसे पहले किस भासा में प्रकासित हुआ उर्दु में किस भासा में उर्दु में इसके वारे में चलिए मैं आपको कुछ जनकाई देता हूँ तेरा सो तेरह में गदर पत्रीका का प्रकासन उर्दू भासम हुआ था तो कब हुआ था त्ग परशचाथ- इसे अंह्गहेजी पनजाबी और पस्टू में भी प्रकासित किया गया था चलिए हैं अपने एगले प्रकासन की तरफ चलते हैं चंद्रसेखर आजाद की सहादत की तारीक को हुई थी कब हुई थी किस तारीक हुई थी चंदर सेखर आजाद की मृत्यू 27 फरबरी 1931 को हुई थी कब हुई थी 27 फरबरी 1931 को चंदर सेखर का जन्म 23 जुलाई 1906 के मद्ध भारत में हुआ था एक मुटभेर में 27 फरबरी 1931 में वे सहीद हो गए थी चले हम अगले प्रश्ण के दरब चलते हैं हमारा आज का आखली और अंतिम प्रश्ण भारत में पहली बार जन गन्ना कब किया था तो भारत में पहली ब प्रश्ण काई देता हूं भारत में पहली बार 1872 में जन गन्ना किया था पर अच्छे प्रकार से कब किया गया था अठास बहत्तर में नॉर्मली जन गन्ना हुआ था और दोस्तों आपको यह हमारा जी के का सिट कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक करें सब्सक्राइब क तक सिर्द करें जै हिन जै भारत